आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों Chiang Kai shek की। Chiang Kai shek की बात करें तो आपको पता ही है कि इन्होंने चाइना को जीतने की पूरी कोशिश की, बट ये चाइना को जीत नहीं पाए। जीत अल्टीमेटली माओ ज़ेडोंग की हुई। बहुत सारी चीजें हैं जानने के लिए, हम चाइना के इतिहास को भी देखेंगे और किस तरीके से सिविल वॉर हुए चाइना में। दो सिविल, सिविल वॉर तो वैसे एक ही हुआ, उसके फेज दो हैं, तो हम दोनों फेजेस को भी देखेंगे। साथ ही साथ साइनो जापानीज वॉर के भी बारे में जानेंगे और Chiang Kai shek के बारे में, इनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखेंगे ही देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिरर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पे चेक पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों गौरव सर ने एक बहुत ही अच्छी किताब लिखी है, फेलियर टू ट्रायम्फ। आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का जो ऐप है आप उसको डाउनलोड करिए। मैंने बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज इसमें कवर किए हैं। आप यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। इसमें Gaurav sir, Mahipal sir, Prashant sir का कंट्रीब्यूशन है। कुछ आईएएस आईपीएस ने भी कंट्रीब्यूट किया है। ईएमआई पे भी अवेलेबल है। मैं ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम Chiang Kai shek की बात करें तो इनका जन्म 31 अक्टूबर 1887 को हुआ था। 1887 में जन्मे थे ये, ठीक है ना। तो ये चाइना में जन्मे। इनके पिताजी अमीर थे, ठीक है। इनके पिताजी जो थे वो वेल्दी सॉल्ट मर्चेंट थे, ठीक है। तो भैया नमक का बिजनेस था, अमीर थे। लेकिन Chiang Kai shek जो थे बहुत ही ज्यादा शैतान थे। बचपन में Chiang Kai shek बहुत ज्यादा शैतान थे। अच्छा, जो चाइनीज बच्चे होते हैं बड़े प्यारे होते हैं, बड़े क्यूट होते हैं, इतने उनके गाल जो है इतने फूले फूले होते हैं, उनके खींचने का मन करता है। तो Chiang Kai shek भी बहुत ज्यादा क्यूट थे, लेकिन बहुत ज्यादा हद से ज्यादा शैतान थे। एक बार इन्होंने क्या किया कि चॉपस्टिक जो होती है ना वो अपने गले में डाल ली। दो चॉपस्टिक गले में डाल ली, बस ये देखना था कि वो कितनी अंदर तक जाती है। वो फंस गई जाके, फिर निकालने में उसको पसीने छूट गए। तो इस तरीके से के थे Chiang Kai shek बचपन में। एक मिलिटेंट, मतलब मिलिट्री में Chiang Kai shek का बचपन से ही बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था। ये योद्धा की तरह बन जाते बचपन में। इनके पास एक लकड़ी की तलवार थी, उससे युद्ध की प्रैक्टिस करते, कैसे लड़ाई करते हैं और कमांड देते। तो बचपन में ही इनको मिलिट्री में जाने का बहुत ज्यादा शौक था और उसके बाद मिलिट्री के कमांडर भी हो गई है, ठीक है। बहुत कम उम्र में ही इनके पिताजी का देहांत हो गया था। इनकी जो फैमिली थी, इनकी फैमिली एज सच नहीं थी कि कोई military leader है उसमें या आ, कोई कमांडर है। इनकी फैमिली बड़ी ही शांतिप्रिय थी। कॉन्फ्यूशियन वर्च्यूज इनकी माताजी बताती थी कि बेटा कॉन्फ्यूशियस को फॉलो करो। अब अभी आप चाइना का इतिहास देख रहे हैं, बड़ा एग्रेसिव है, ठीक है। चाइना का इतिहास 1949, 1949 क्या ट्वेंटिएथ सेंचुरी से चाइना का इतिहास जो बड़ा एग्रेसिव रहा है, बड़ा खतरनाक रहा है, ठीक है। अभी भी चाइना में कम्युनिज्म है तो वहां पे आप देखते ही हैं कि जो शी जिनपिंग है और लीडर्स वो काफी ज्यादा एग्रेसिवली रिएक्ट करते हैं, ठीक है।
लेकिन चाइना ऐसा नहीं है। 2000 सालों का जो चाइना का इतिहास है वो बिल्कुल अलग है। 1949 के बाद कहानी अलग स्टार्ट हो गई है। चाइना से सिक्स स्कूल ऑफ थॉट निकले, कॉन्फ्यूशियस निकले, लाओजू निकले, यिन यांग निकले, मतलब यिन यांग की फिलोसफी निकली, तीन और स्कूल्स ऑफ थॉट। तो ये सब पीसफुल थे, है ना। तो चाइना, चाइना के जो कोर में कुछ बसा है तो वो पीस है। चाइना से ही, चाइना एक बहुत ही वेल्दी सोसाइटी हुआ करती थी, बड़े अमीर अमीर लोग, बड़ी एलीट क्लास यहां पे रहते थे। भैया अगर आप इतिहास उठा के देखें तो ज्यादातर चीजों की इन्वेंशन तो चाइना में हुई है, चाहे वो पेपर हो, चाहे वो पेपर करेंसी हो, ठीक है, चाहे वो बकायदा पूरी सिल्क रोड बनाने का आ, आ, पूरा मामला हो। तो चाइना का इतिहास इस तरीके का है, लेकिन अभी चाइना का इतिहास बिल्कुल बदल गया है। अब माओ जेडोंग ये बोलते हैं, उन्होंने बोला, बोलते क्या, तो उनकी, उनका देहांत हो गया। तो माओ जेडोंग ने ये बोला कि ऐसा है कि हमने कॉन्फ्यूशियस को फॉलो कर करके बेड़ा गर्क कर लिया अपना। इतने सालों से जो हम इन लोगों को फॉलो कर रहे हैं, इनकी टीचिंग्स को फॉलो कर रहे हैं, ये सब पीसफुल टीचिंग्स है, इससे हमारा तो कोई फायदा हुआ नहीं, हम तो बर्बाद हो गए, तो इसीलिए अब हम किसी के सामने नहीं झुकेंगे। ये माओ जेडोंग की फिलोसफी थी, सीधा सीधा, है ना। अब वैसे मैंने चाइना का इतिहास पूरा कवर किया है, कम से कम 15 से 20 लेक्चर्स हैं माओ जेडोंग की biography, Deng Xiaoping, Sun Yat-sen, Boxer rebellion, सब कवर किया है, ठीक है। बहुत जो इतिहास है इनका, कल्चरल रेवोल्यूशन, वो पूरा कवर्ड है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो अब तो अगर हम chiang kai shek की बात करें तो इनके पिताजी का देहांत, जब ये 8 साल के थे तब इनके पिताजी का देहांत हो गया, ठीक है। उसके बाद जब chiang kai shek बड़े हो रहे थे तो बहुत ही खराब टाइम था वो, ठीक है। Chiang Kai shek, चलिए हम थोड़ी सी चाइना की बात करते हैं। Chiang kai shek का जन्म जो है वो अठारह सौ सत्तासी में हुआ। राष्ट्रवाद की भावना जो है वो Chiang kai shek के बचपन में ही वो घुस गई थी। क्यों? क्योंकि आसपास का माहौल बहुत ज्यादा खराब था। ये लकी थे जो अमीर थे, पैसा था इनके पास, खाने पीने की कमी नहीं थी, लेकिन आसपास जो लोग थे उनके पास कुछ नहीं था। ऐसा क्यों? ट्वेंटियथ सेंचुरी 1800 से लेकर 1900 तक, ठीक है, चाइना ने जितने वॉर लड़े, I mean nineteenth century, China ने जितने वॉर लड़े दोस्तों, वो सारे हारे और चाइना की भयंकर बेइज्जती हुई। 17वीं शताब्दी में जब चिंग डायनेस्टी आई, Q I N G Qing, Qing भी बोल सकते हैं, चिंग भी बोल सकते हैं, चाइनीज जो नेम्स हैं उनका प्रोनाउंसिएशन अलग अलग होता है, जैसे चियांग को जियांग भी बोला जाता है, ठीक है। फिलहाल हम लैंग्वेज और प्रोनाउंसिएशन में नहीं जाते। तो यहां पे चाइना ने सारे युद्ध हारे, जो भी युद्ध लड़े। अब ये युद्ध करता कौन था? सबसे पहले भैया यहां पे ब्रिटिश आ गया, कॉलोनियलिज्म, उपनिवेशवाद शुरू हो गया। ब्रिटिशर ने अपने पांव पसारने शुरू कर दिया। भारत में तो था ही, उसने बेस पूरा भारत को बना रखा था। चाइना में ओपीएम वॉर छेड़े, चाइना में ये हशीम की ये लत लगा दी थी, ठीक है, नशे की चाइना, जो चाइना के लोग थे, गरीब थे, उनको नशे की लत लगा दी थी। जो उनका ओपियम उगता था ब्रिटेन में, वो चाइना में बेचा जाता था। अब चाइना के एम्परर बोलते थे गलत है, ऐसा तो होगा नहीं। ब्रिटेन बोलता था अच्छा रुको अभी तुमको बताते हैं। दो ओपियम वॉर लड़े, चाइना हार गया। पहले ओपियम वॉर में दोस्तों चाइना 1840 में चाइना का मूड खराब हुआ, चाइना ने बोला कि आप बहुत गलत कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। ब्रिटेन ने अपनी आर्मी भेज दी, चाइना को हरा दिया। दूसरे ओपियम वॉर में भी यही हुआ, सेम टू सेम। तो चाइना क्या करता था, जब भी उसको गुस्सा आती थी वो बोलता था कि नहीं, हम आपके जो टर्म्स है उसको नहीं मानेंगे, हम युद्ध लड़ेंगे आपके साथ। तो यहां पे जो दूसरा देश है वो इनके खिलाफ युद्ध छेड़ देता था, आर्मी भेज देता था, चाइना हार जाता था। मतलब वही बात हो गई कि अगर आपको किसी की बात पसंद नहीं आई, आपने बोला कि तुमको छोड़ेंगे नहीं, लेकिन वो इंसान ज्यादा आपसे ताकतवर है, उसने उल्टा आपको ही कूट दिया। तो ये चाइना के साथ था। तो ब्रिटिश का इंफ्लुएंस था चाइना के ऊपर, अमेरिका भी चाइना पे काफी दबदबा बना, बना के रखा हुआ था। रशिया तो पूरे चाइना को चाहता ही था कि रशिया चाहता था कि चाइना का नॉर्दर्न रीजन उसके पास आ जाए, तो रशिया का इंफ्लुएंस था चाइना में। फ्रांस ने चाइना के साथ वॉर लड़े, फ्रांस ने हरा दिया चाइना को। लेकिन सबसे बुरी हालत की जापानियों ने। 1894 में जो साइनो जापानीज वॉर हुआ, जापान पूरा बदल गया था, जापानी पूरे पागल थे और जापानी ने चाइना के ऊपर कहर बरपाया है, चाइना को बुरी तरीके से मारा, चाइनीज को जिंदा जलाया, काटा, बहुत बुरी हालत हुई दोस्तों। जापानियों ने बहुत ज्यादा बुरा किया चाइना के साथ। अब जापानी माफी मांगते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन चाइना कभी माफ नहीं करेगा। तो 1894-95 में ये जो इधर का मांचू रीजन है, जो नॉर्दर्न चाइना वाला रीजन है, ठीक है, इस पे जापान ने कब्जा कर लिया। तो जापान ने चाइना को हरा दिया, तो सारे वॉर हारे। अब इसकी वजह से चाइना में बहुत ज्यादा गुस्सा था। बॉक्सर रिबेलियन होता है 1899 में, जब चाइना के जो आम लोग थे वो उठ खड़े हुए, उसको भी दबा दिया। जापान ने पूरा बाकायदा एक अलायंस बनाया जिसमें रशिया, जापान, ब्रिटेन, सारे वेस्टर्न पावर्स, फ्रांस की सेना, सब लोग थे। यहां पे भी चाइना को हराया। तो ये जो 100 साल का इतिहास है ये बहुत ही ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग है। इसमें बहुत सारी मिलिट्री डिफीट्स, अनइक्वल ट्रीटी, ये सब देख रहे थे chiang kai shek कि अगल बगल। तो इसीलिए राष्ट्रवाद की जो भावना है वो बचपन में ही उमड़ गई। और chiang kai shek को यह तो मालूम था मिलिट्री के बिना जंग को नहीं जीता जा सकता, अगर इन सबको भगाना है तो हम हम पीसफुल नहीं जा सकते, हमको मिलिट्री ही एक मात्र साधन है, ठीक है। तो इसीलिए मिलिट्री करियर इन्होंने परस्यू किया। इन्होंने अपनी मिलिट्री मिलिट्री ट्रेनिंग ली जापान में जाके, ठीक है, और उसके बाद फिर ये वापस आए।
1908 के दौरान ये वापस आए चाइना में पढ़ने, ये जापान गए, वहां पे इन्होंने ट्रेनिंग ली और उसके बाद ये चाइना में वापस आए। ठीक है, अब चाइना में उस समय बहुत उथल पुथल चल रही थी। सन यात सेन की बायोग्राफी मैंने कवर किया, आप देखिएगा। ठीक है, जो यहां पे चिंग डायनेस्टी थी वो अब बस अपने दिन ही गिन रही थी कि अब हम जाने ही वाले हैं। बहुत सारे ऑलरेडी रेवोल्यूशन हो चुके थे कि किसी तरीके से इस पूरी डायनेस्टी को ओवरथ्रो किया जाए। Chiang Kai shek मिलिट्री ट्रेनिंग लेके आ गए और इसमें लग गए। अब सन यात सेन जो है, सन यात सेन पूरी तरीके से एक्टिव थे। सन यात सेन की पूरी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। सन यात सेन के तीन ही जो उनके प्रिंसिपल थे, क्या था? सन यात सेन ने तीन चीजें बोली थी। सबसे पहले तो नेशनलिज्म लेके आओ, राष्ट्रवाद की भावना बनाओ, दूसरा डेमोक्रेसी लेके आओ, तीसरा सोशलिज्म लेके आओ। ये तीनों चीजें चाइना में नहीं थी। और 1911 में दोस्तों फाइनली जिनाई रेवोल्यूशन हुआ। यहां पे सत्ता को उखाड़ फेंका गया, तख्ता पलट हो गया। सन यात सेन ने तख्ता पलट कर दिया, सारे चाइनीज ने मिलके उखाड़ फेंका। यहां पे जो पुई थे बहुत ही छोटे थे, उनको एब्डिकेट करनी पड़ी अपनी थ्रोन। और अब यहां पे एक नया एरा 1912 के बाद, 1912 के बाद एक नया एरा शुरू होगा। तो 2000 साल की जो मोनार्की थी 1912 में खत्म हो गई। Chiang Kai shek सन यात सेन के साथ हो गए। ठीक है, सन यात सेन की टीचिंग्स को फॉलो करते, सन यात सेन का ख्याल भी रखते, लेकिन डिफरेंसेस भी बहुत ज्यादा हो गए थे सन यात सेन के साथ। बाद में, बाद में आते आते काफी डिफरेंसेस हो गए थे। और इसी दौरान दोस्तों Chiang Kai shek को 1911 में, सॉरी ये चाइना में लौटे थे और इनको आर्टिलरी ऑफिसर बना दिया गया था। ठीक है, और जो revolutionary फोर्सेस थी उसके साथ ये लड़ रहे थे। अब ये देख लीजिए चाइना, ठीक है, अब ये आप देख लीजिए चाइना। ये मैं इसलिए मैंने अभी आपको बताया 1912 तक की कहानी आपको क्लियर है, बहुत ही बढ़िया। चाइना की जो मेन आबादी है वो इस साइड रहती है। आप देख रहे होंगे जो समुद्र के किनारे शहर है ये इस साइड रहती है। यहां पे ज्यादा पॉपुलेशन नहीं है क्योंकि ये हिली एरिया है, यहां पे बहुत ज्यादा पेड़ पौधे, तो वो ये, ये वाला जो एरिया है यहां पे रहना मुश्किल है। तो मैक्सिमम पॉपुलेशन 80 टू 90% जो चाइना की पॉपुलेशन है वो इसी एरिया में रहती है। ठीक है, अब देखिए आपको कुछ शहर यहां पे ध्यान में रखने हैं। कौन कौन से? एक तो आपको रखना है नैनजिंग, सबसे इंपॉर्टेंट। जिनहाई रेवोल्यूशन के बाद जो सरकार बनेगी वो नैनजिंग में बनेगी, ठीक है ना। ये नैनजिंग गवर्नमेंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहीं पे ना रेप्स ऑफ नैनजिंग या फिर नैनकिंग, रेप्स ऑफ नैनकिंग। फिर ये रहा बिल्कुल समुद्र के किनारे शंघाई, इसीलिए बहुत ही खूबसूरत। भैया जो समुद्र के किनारे शहर होंगे ना वो बहुत ज्यादा खूबसूरत होंगे, समझ गए। ये है बीजिंग, समझ रहे हैं, ये है बीजिंग, ये है आपका ग्वांगझू, ठीक है। तो ये कुछ शहर आपको याद रखने हैं। अब हम ये देखते हैं दोस्तों, ये शहर आपको याद क्यों रखने हैं, क्योंकि जब 1912 में रेवोल्यूशन आया, जिनहाई रेवोल्यूशन आया, Chiang Kai shek पूरी तरीके से यहां पे सन यात सेन के साथ, जो मतलब यहां पे रेवोल्यूशन लेके आए हैं उनके साथ, ठीक है, बहुत ज्यादा खुशी हुई। फाइनली एक जिस सुबह के इंतजार थी वो आ गई।
दो सरकारें बनी दोस्तों। अब ये सब मैंने सन यात सेन की बायोग्राफी में रिव्यू किया है, लेकिन चलिए मैं फिर से आपको बता दे रहा हूं। दो सरकारें बनी। सबसे पहले तो नेशनल असेंबली बनी यहां पे, ठीक है, नेशनल असेंबली, ताकि भैया चुनाव हो सके, लोग चुन के आ सके, डेमोक्रेसी मेंटेन। मैंने बताया ना यहां पे जो सन यात सेन के प्रिंसिपल थे, नेशनलिज्म, डेमोक्रेसी, सोशलिज्म। दो सरकारें बनी दोस्तों। एक बनी नॉर्थ में बीजिंग, जिनहाई रेवोल्यूशन के बाद नेशनल असेंबली हुई, 1912 आया। यहां पे बीजिंग में युआन शिकाई जो कि military leader थे, मिलिट्री के कमांडर थे, इनके पास मिलिट्री ताकत थी, उन्होंने बीजिंग में सरकार बनाई। और दूसरी बनाई सन यात सेन ने, नैनकिंग से सरकार चलती थी इनकी, इसीलिए मैंने बोला ना नैनकिंग को याद रखिए। साउथ चाइना को कंट्रोल करता था ये वाला जो एरिया है, ठीक है, इसको सन यात सेन कंट्रोल कर रहे थे, और ये नॉर्थ वाले को युआन शिकाई, बट ताकत युआन शिकाई के पास ज्यादा थी। क्यों? क्योंकि युआन शिकाई के साथ मिलिट्री थी, युआन शिकाई के साथ मिलिट्री थी। और सन यात सेन चाहते थे कि पूरा चाइना एक हो जाए। उस समय चाइना एक नहीं था, ठीक है, बटा हुआ था वो, तो पूरा चाइना एक हो जाए। अब उसके लिए मिलिट्री की जरूरत, तो सन यात सेन ने अपने इस साउथ वाले एरिया को भी युआन शिकाई को दे दिया कि तुम्हारे पास मिलिट्री है, तुम रूल करो। लेकिन युआन शिकाई ने सन यात सेन को धोखा दे दिया। 1914 में युआन शिकाई ने अपने आप को एम्परर घोषित कर लिया। सन यात सेन चाहते थे डेमोक्रेसी आए, युआन शिकाई ने अपने आप को एम्परर घोषित कर लिया। तो ऐसा तो ऐसा तो चलेगा नहीं। उसके बाद इधर सन यात सेन का मूड खराब, और chiang kai shek जो थे वो सन यात सेन के साथ थे। chiang kai shek में भी राष्ट्रवादी भावना थी, ठीक है। 1916 में हम देखते हैं कि chiang kai shek ये सॉरी युआन शिकाई की मृत्यु हो गई। अब 1916 से लेकर 1928 तक, याद रखिएगा 1916 से लेकर 1928 तक ये बेयांग वॉर लॉर्ड्स का पीरियड था, ठीक है। मतलब जब 1916 में युआन शिकाई की मृत्यु हुई तो ये जो पूरा एरिया है, ठीक है, ये छोटे छोटे वॉर लॉर्ड्स के बीच में जो मिलिट्री के कमांडर्स हैं उनके बीच में बट गया। अब इन सबको हराना था और यही सन यात सेन चाहते थे, और सन यात सेन का ये अधूरा सपना पूरा किया chiang kai shek ने। ये चीज आप समझे, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि जब युआन शिकाई जो है उन्होंने जब सत्ता ली तो chiang kai shek के ऊपर खतरा, उनको तो पकड़ के मार, सॉरी chiang kai shek और सन यात सेन के ऊपर खतरा, उनको तो मार दिया जाएगा। तो ये लोग जापान गए। जापान फिर जब 1916 में जब युआन शिकाई की मृत्यु हुई तब ये सब लोग वापस लौटे चाइना में, और 1917 में फिर यहां पे गुआंगझोउ में सरकार बनाई, ठीक है ना, ये वाले शहर है, इसीलिए मैंने आपको बोला कि ये यहां पे इन्होंने सरकार बनाई, ठीक है, सन यात सेन ने। और सन यात सेन ने का अब एक ही मकसद था कि जितने भी वॉर लॉर्ड्स हैं, जो युआन शिकाई के बाद ये पूरा एरिया वॉर लॉर्ड्स के बीच में बट गया है, इन सबको हराओ और कब्जा करो।
इसके लिए ये साउथ में आपको है, ये नॉर्थ में इनको जाना था, ठीक है। नॉर्थ के जहां जहां ये वॉरलॉर्ड्स थे उसको कब्जा करना था, जिसको नॉर्दर्न एक्सपेडिशन बोला गया, जो Chiang Kai shek ने पूरा किया। ये चीज आप समझे, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो सब मैं आपको बता ही चुका हूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, यहां पे आपको बता दूं कि युआन शिकाई को एसासिनेट किया गया था, ठीक है। तो ये चीज मैंने आपको बता दी, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद हम देखते हैं, अच्छा गुआंगजाओ को कैंटन भी बोला जाता था, याद रखिएगा, ठीक है, कि Chiang Kai shek ने सन यात सेन को ज्वाइन किया 1918 में और Chiang Kai shek के साथ हो गए। और तब सन यात सेन ने Chiang Kai shek को अपने मंसूबों के बारे में बताया कि मैं चाहता हूं कि पूरा चाइना जो है वो यूनाइट हो जाए, लेकिन जैसा कि मैंने बताया वो, वो वॉरलॉर्ड्स में बटा हुआ था, तो बहुत मुश्किल। 1926 में, मतलब 1925 आते आते सन यात सेन की मृत्यु हो गई, ठीक है। अब यहां पे देखिए कोमिंटोंग पार्टी, इसके बारे में भी आप समझिए, ये सन यात सेन ने बनाई थी को, कोमिंटोंग पार्टी। अब सन यात सेन की पूरी बायोग्राफी मैंने कवर किया, आप देखिएगा, ठीक है। कोमिंटोंग पार्टी का कौन सक्सेसर होगा, ये बहुत दिक्कत, ठीक है। अब वैंग जिंगवई को हटाना था, Chiang Kai shek चाहते थे कि उनको उनको कंट्रोल मिले, तो यहां पे हम देखते हैं कि Chiang Kai shek ने कंट्रोल लिया और वैंग जिंगवई, क्योंकि यहां पे जो सपोर्ट था वो चियांग के साथ था और बाकी जो ये सब है वो एग्जाइल में चले गए। तो अल्टीमेटली सत्ता किसके पास आई? अल्टीमेटली सत्ता आई Chiang Kai shek के पास, ठीक है ना। अब हम देखते हैं दोस्तों कि, कि यहां पे जो Chiang Kai shek है, ठीक है, 1925 के बाद Chiang Kai shek ने कोमिंटोंग पार्टी को संभाला। सन यात सेन चाहते थे कि इन वॉर लॉर्ड्स को हराया जाए, तो 1926 से लेकर 28 एक साइड से शुरू हुए Chiang Kai shek और सबको हराना शुरू किया। नॉर्दर्न एक्सपेडिशन इन्होंने 27 जुलाई 1926 को लॉन्च की और दो साल में दोस्तों 1928 आते आते इन्होंने सारे टाउन्स को अपने कब्जे में ले लिया जहां पे इन लोगों की सरकार थी, वॉरलॉर्ड्स की सरकार थी, समझ रहे हैं। तो 1928 में फाइनली चाइना को यूनाइट कर दिया Chiang Kai shek ने। जो नेशनल revolutionary आर्मी थी एनआरए, तीन डिवीजन बनाए बाकायदा, ठीक है ना, तीन डिवीजन बनाए और यहां पे फिर इन वॉरलॉर्ड्स के ऊपर हमला किया, ठीक है। सबसे पहले नानजिंग को अपने कब्जे में लिया, ठीक है। उसके बाद यहां पे आप मैप में देख सकते हैं नानजिंग को कब्जे में लिया, ठीक है। फिर इधर वुहान, अच्छा वुहान तो आपने अभी हुबई वुहान में है ना भैया कोरोना वायरस आजकल तो। उसके बाद फिर ये ऊपर जाते जाते हेनान को अपने कब्जे में लिया और अल्टीमेटली ये बीजिंग को भी अपने कब्जे में, यानी कि इन्होंने नॉर्थर्न एक्सपेडिशन, मतलब साउथ से नॉर्थ की तरफ चलो, जितने भी वॉरलॉर्ड्स हैं उनको हराओ, ये Chiang Kai shek ने कर दिखाया। हम ये देखते हैं कि Chiang Kai shek ने सबको हरा दिया, ठीक है, और अब हीरो हो गई, ये रातों रात हीरो हो गए, लोग इनको फॉलो करने लगे, कोमिंटोंग पार्टी नंबर वन। लेकिन अब एक और खतरा है, खतरा है कम्युनिस्ट। 1921, 1921 में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो गई थी, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो गई थी। चियांग काई शेक कम्युनिस्ट से बहुत ज्यादा चिढ़ते थे, लेकिन कुछ टाइम के लिए कम्युनिस्ट और चियांग काई शेक मतलब कि कोमिंटांग पार्टी और कम्युनिस्ट साथ में आ गए, ठीक है, कि अगर चाइना को यूनिफाई करना है तो इनका साथ बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन यह ज्यादा दिनों तक नहीं चला। चियांग काई शेक चाहते थे कि हर एक कम्युनिस्ट को खत्म कर दिया जाए, और 12 अप्रैल 1927 में दोस्तों यहां पे कम्युनिस्टों को पकड़ के मारा गया। चियांग काई शेक के ऑर्डर्स थे, उन्होंने मार्शल लॉ डिक्लेयर किया और चियांग काई शेक ने कम्युनिस्टों को 1926 में दोस्तों जब चियांग काई शेक को सत्ता मिली तो चियांग काई शेक ने कम्युनिस्टों के साथ हाथ मिलाया। एक्चुअली था क्या कि देखिए सोवियत जो है, सोवियत चियांग काई शेक को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन सोवियत कम्युनिस्टों को ज्यादा सपोर्ट करेगा। क्यों? क्योंकि सोवियत में भी कम्युनिज्म है। तो चियांग काई शेक चाहते थे कि हमको सोवियत का पूरा सपोर्ट रहे ताकि ताकत हमको मिलती रहे। तो सोवियत चाहता था कि कम्युनिस्टों का तुम साथ छोड़ेंगे नहीं तो आप लोग साथ में आ जाओ। तो चियांग काई शेक और कम्युनिस्ट साथ में आ गए, लेकिन उसके बाद चियांग काई शेक ज्यादा दिनों तक साथ में नहीं रहे। वो चाहते थे कि कम्युनिस्टों को बिल्कुल खत्म कर दिया जाए। और उस दिन दोस्तों, उस मतलब ये अप्रैल 1927 में इसको व्हाइट टेरर या शंघाई मसाकर के नाम से भी जाना जाता है। मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देखिएगा। तो इसमें बहुत सारे कम्युनिस्टों को मारा गया, माओ जेडोंग बच गए, वरना बहुत दिक्कत हो जाती। अब यहां पे चियांग काई शेक ने शहरों पे तो अपना कब्जा जमा लिया, लेकिन गांव में कम्युनिस्टों का कब्जा है। समझ रहे हैं, जो रूरल एरियाज है और लोग जो है वो कम्युनिस्टों के साथ है, क्योंकि माओ जेडोंग ये सबको बता चुके थे एक बार हमारी सरकार आई तो हम आपको जमीनें देंगे, हम आपका ख्याल रखेंगे, इतने दिनों से आपके ऊपर अत्याचार हो रहा है, हम नहीं करेंगे, अमीर किसानों की जमीन आपको देंगे। तो लोग यहां पे चियांग ये माओ जेडोंग के साथ हो गए, तो चियांग काई शेक की पॉपुलैरिटी घटने लगी, ठीक है। और 1928 में दोस्तों जब ये व्हाइट टेरर हुआ, इसके बाद फाइनली कम्युनिस्टों को पता चल गया कोमिंटांग पार्टी हमारे साथ नहीं है, सिविल वॉर शुरू हो जाता है। सिविल वॉर स्टार्ट्स 1928 और ये 10 साल तक 1937 तक चलेगा। पहला फेज याद रखिएगा, फर्स्ट फेज, ठीक है। और ये किसके बीच में है? कोमिंटांग पार्टी जो अपने आप को नेशनलिस्ट बोलती थी, और इनका जो आर्मी डिवीजन है उसको एनआरए बोला जाता था, वर्सेस कम्युनिस्ट, कम्युनिस्टों की कम्युनिस्ट इनकी रेड आर्मी थी, रेड आर्मी कम्युनिस्टों का जो मिलिट्री डिवीजन था उसको रेड आर्मी बोला जाता था। अब जीतेगा कौन, ठीक है। अब हम देखते हैं 1928 में chiang kai shek को director of the state council equivalent to president, मतलब chiang kai shek को एक तरीके से चाइना का प्रेसिडेंट बना दिया गया। अब 10 सालों तक इन्होंने रूल किया 1937। अब यहां पे सिविल वॉर चालू होता है। 1934 में कम्युनिस्टों ने बचने की कोशिश की तो ये बकायदा पूरा नॉर्थ में गए, हिली एरियाज में, बहुत फेमस भी है, ठीक है ना। लॉन्ग मार्च इन्होंने की, जो माओ जेडोंग ने और जो लीडर्स थे जो इनलाई, ये सब कम्युनिस्ट थे, तो इन्होंने कम्युनिस्टों को इकट्ठा किया। पता था कि अगर हम शहरों में रहेंगे तो chiang kai shek हमको छोड़ेंगे नहीं, मार देंगे। मसाकर कम्युनिस्टों का वैसे ही चालू था। तो इन सबने, ये सब लोग इकट्ठा हुए और पहाड़ों की तरफ, नॉर्थ की तरफ चले गए। ये दस हजार किलोमीटर की यात्रा थी, बहुत मुश्किल यात्रा। इसीलिए आज भी अगर आप देखेंगे तो चाइना जो रॉकेट लॉन्च करता है उसका नाम लॉन्ग मार्च होता है, ठीक है। बचते बचाते किसी तरीके से ये पहुंचे, 1934 की बात है ये, ठीक है। और इधर जो है सिविल वॉर पूरा चालू है, बहुत मुश्किल रहा ये, मतलब इतना आसान नहीं था। और कम्युनिस्ट छापामार युद्ध करते थे, गोरिल्ला टैक्टिक्स अपनाते थे। अब जो अल्टीमेट एम था जो कम्युनिस्ट ये कुओमिंटांग पार्टी का था, chiang kai shek का, वो डेमोक्रेसी लाना। लेकिन chiang kai shek कभी डेमोक्रेसी ला ही नहीं पाए। chiang kai shek ने भी सत्ता अपने पास ही रखी, समझ रहे हैं। अभी हम बात करेंगे इसकी भी कि 1949 के बाद जब ये ताइवान चले गए, वन चाइना पॉलिसी की भी अभी हम बात करेंगे। लेकिन सरकार ने यहां पर रिफॉर्मेशन लेके आया, मतलब 10 साल का जो chiang kai shek का रूल था 1938 तक, ठीक है, रिफॉर्मेशन तो चाइना की इकोनॉमी को करने की कोशिश की। यहां पे लगातार लीगल एंड पीनल सिस्टम्स जो है वो लॉन्च किए गए, प्राइजेस को स्टेबलाइज किया गया, यहां पे जो डेट्स हैं, ठीक है, जो कर्जे हैं उनको अच्छे से चुकाने की कोशिश की गई, बैंकिंग सिस्टम, करेंसी सिस्टम को रिफॉर्म किया गया, पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज बढ़ाई गई। अब वही चीज है कि इसमें कुछ तो हम देखते हैं कि सफल हुए, कुछ नहीं सफल हुए। ये देख सकते हैं 1930 का ये मैप है दोस्तों, नैनकिंग से सरकार चलती थी, ठीक है, और ये पूरे चाइना को कंट्रोल करते थे जो chiang kai shek की सरकार थी, ठीक है। 1937 आ जाता है दोस्तों, 1937। अब 1937 की बात करें तो यहां पे फर्स्ट फेज अब खत्म करना पड़ा। क्यों? सिविल वॉर को रोकना पड़ा। ऐसा इसलिए था क्योंकि जापान ने अटैक कर दिया था चाइना पे। सेकेंड साइनो जापानीज वॉर 1937 से लेकर 1945, 13 दिसंबर नैनकिंग को अपने कब्जे में ले लिया जापान ने। पहले जो पहले तो मांचू रीजन को कब्जे में लिया, उसके बाद नैनकिंग को कब्जे में ले लिया, बस खत्म खेल, ठीक है। जापान ने चाइना को इन्वेड कर दिया और जापान बहुत ताकतवर। अब इधर chiang kai shek को एक तरफ जापान से लड़ना था और एक तरफ कम्युनिस्टों से लड़ना था, दो तरफ से वो वॉर लड़ रहे थे, जिसमें chiang kai shek की हालत खराब हो गई क्योंकि पैसे बचे नहीं थे, है ना, सारे पैसे वॉर में इधर जापानियों से लड़ने में जा रहे थे, ड्रेन हो रहे थे। लेकिन अमेरिका पूरा सपोर्ट कर रहा था chiang kai shek को, लेकिन फिर भी दोस्तों इनकी सरकार दिवालिया हो गई थी। chiang kai shek के पास एक्चुअली में पैसा बचा ही नहीं था। इसमें ही 1939 में वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो जाता है और चाइना भी फिर इसमें शामिल हो जाता है। जब जापान से लड़ रहा है चाइना तो जाहिर सी बात है वो शामिल होगा ही।
ठीक है ना। तो जापान से बहुत तगड़े से लड़ाई की, लेकिन जापानियों ने तो चाइनीज को भर भर के बहुत मारा। यहां पे इनको तो कितने लोग, तेरह लाख पंद्रह लाख, बहुत सारे लोग मारे गए, है ना। और हां, Chiang Kai shek दोस्तों, ये दस साल का जो रूल था ये भी Chiang Kai shek का बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। इसमें भी काफी मसाकर्स हुए। Chiang Kai shek की सरकार ने यहां पे आ, मसाकर किए बाकायदा। Chiang Kai shek के ऊपर ये आरोप लगते रहते हैं कि इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन था ये भले ही डेमोक्रेसी की बात करते थे, लेकिन हाईली सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन था, है ना। बहुत ज्यादा सत्ता ये अपने पास ही रखते थे और करप्शन भी इनकी सरकार में बहुत ज्यादा था। जो अमेरिका सप्लाई करता था पैसे, वेस्ट से जो पैसा आता था, इनके ऑफिशियल्स खा जाते थे, है ना। तो इसी वजह से लोगों की नजर में चढ़ गए। लोग अब Chiang Kai shek से नफरत करने लगे थे और माओ जेडोंग से प्यार करने लगे थे, कम्युनिस्टों से प्यार करने लगे थे। अब जिसको भैया सपोर्ट वही जीतेगा, समझ रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जापान ने नैनकिंग, देखिए मैं आपको यहां पे दिखाता हूं, ठीक है, कहां चला गया यार, ये नहीं, ये नहीं, ठीक है, ये मैप मैं आपको दिखाता हूं, मैप मुझे यहां पे भी लगा देना चाहिए था। ये देखिए, सबसे पहले नैनकिंग पे कब्जा किया, ठीक है ना, सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों मतलब जापानियों ने सबसे पहले नैनकिंग पे कब्जा किया, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं वुहान पे कब्जा किया, और फिर यहां पे पहले नैनकिंग में इनकी सरकार थी, ठीक है, नैनकिंग पे कब्जा हो गया, रेप्स ऑफ नैनकिंग, फिर ये वुहान चले गए, ठीक है, जो Chiang Kai shek थे यहां से सरकार, फिर वुहान पे भी जापानियों ने कब्जा कर लिया। अल्टीमेटली फिर और इंटीरियर चले गए, चोंगिंग में चले गए, यहां पे फिर हम देखते हैं कि Chiang Kai shek अपनी सरकार चलाते थे और यही इन्होंने अपना बेस बनाया। और जापान से हम देखते हैं कि युद्ध लड़ रहे थे, लेकिन इतना आसान तो है नहीं, जापान से युद्ध लड़ना बहुत मुश्किल है। लेकिन 1945 में फिर जापान ने जब सरेंडर किया तो second phase of Chinese civil war शुरू होता है 1945 से लेकर 1949 तक, ठीक है। अब यहां पे जापान हार गया, ठीक है, और चाइना जो है, चाइना अलग। Chiang Kai shek को पूरा यकीन था कि वही लीडर बनेंगे, वो चाइना को जीत लेंगे, कुओमिंटांग पार्टी का रूल होगा। बट ऐसा हुआ ही नहीं। रिपब्लिक ऑफ चाइना, ठीक है, जो कि अभी ताइवान को Chiang Kai shek, और कम्युनिस्ट जो है वो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। अब यहां पे दोस्तों 1945 से लेकर 49 तक सेकेंड फेज शुरू होता है। जब जापानियों ने सरेंडर किया दोस्तों, तो सोवियत ने जापान, अब पता ही है कि सोवियत जो है वो एलाइड फोर्सेस के साथ था, तो जापानियों को सोवियत ने भी हराया, ठीक है। तो जब प्रिजनर्स ऑफ वॉर, मतलब जो यहां पे कैदी थे, जापानियों को जब सोवियत ने अपने कब्जे में लिया तो बहुत सारे हथियार मिले थे जापानियों के पास से और बड़े मॉडर्नाइज्ड वेपन थे। सोवियत है कम्युनिस्ट और चाइना में भी कम्युनिस्ट लड़ रहे हैं, तो सोवियत ने वो सारे हथियार माओ जेडोंग को दे दिए।
ये एक बहुत बड़ा टर्निंग फैक्टर साबित हुआ। अमेरिका भले ही chiang kai shek को रूल कर, सपोर्ट कर रहा है, वो नहीं चाहता कम्युनिज्म फैले, लेकिन माओ जेडोंग को ये जो इतने हथियार मिले, सोवियत की मदद मिली, जिसकी वजह से chiang kai shek 1949 में हार गए। किसी ने भी नहीं सोचा था कि chiang kai shek हारेंगे। 1949 में chiang kai shek की हार होगी, बट हार हुई, chiang kai shek हारे, कुछ भी कोई नहीं कर पाया। 1 अक्टूबर 1949 में तियाननमेन स्क्वायर बीजिंग से माओ जेडोंग ने लाल झंडा लहरा दिया और कुओमिंटांग का काम खत्म। इधर ताइवान में बहुत सारी चीजें हो रही थी दोस्तों, इनकी सरकार तो यहीं से चल रही थी ना, ठीक है, chiang kai shek की। तो यहां पे 27 फरवरी 27 फेब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है, जहां पे जो ताइवान थे वो chiang kai shek के खिलाफ खड़े हो गए, जो इंटेलेक्चुअल्स थे कि आप ऐसे कैसे कर सकते हो, उनको मरवा दिया था। उसमें भी मैं बहुत ही जल्द सेपरेट लेक्चर लेके आऊंगा दोस्तों, वो जो अपराइजिंग हुई थी। तो chiang kai shek भी कोई दूध के धुले नहीं है, इनके भी जो हाथ है ना वो खून से रंगे हुए हैं, इतिहास बहुत ज्यादा काला है। तो 1949 में हम देखते हैं कि फिर chiang kai shek को भागना पड़ा और ताइवान में ही chiang kai shek 1949 से लेकर 1971 तक chiang kai shek जो है वो ताइवान में ही है, जिसको रिपब्लिक ऑफ चाइना बोलते हैं ये। अब दोस्तों अगर हम ताइवान की बात करें तो आप ये देख लीजिए, ठीक है, फॉर्मोसा जिसको पहले बोला जाता था, ये है ना ताइवान, ठीक है, ताइवान जिसको जो अभी भी वन चाइना पॉलिसी का हिस्सा है। वन चाइना पॉलिसी क्या है कि जो चाइना है वो अभी जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है वो ये बोलता है कि ताइवान हमारा ही है, हम कभी ना कभी उसको कब्जे में तो ले ही लेंगे। लेकिन जो chiang kai shek है, chiang kai shek ये बोलते थे, और अभी भी जो ये ताइवान है वो बोलता है पूरा चाइना हमारा है। भाई उनकी बात सही है, आप देखिए जरा कैसे उनकी बात सही है। इसलिए क्योंकि भैया chiang kai shek ने ही तो रूल किया ना, 1928 से लेकर 38 तक chiang kai shek थे, रूल तो कुओमिंटांग पार्टी का ही रहा। किसी ने नहीं सोचा था कि माओ जेडोंग जीतेंगे, chiang kai shek भी बिल्कुल कॉन्फिडेंस में थे हम ही जीतेंगे, लेकिन जीत गए माओ जेडोंग। तो भैया जब इतना बड़ा देश आपके साथ आपके सामने से निकलेगा जिसको आप रूल कर सकते थे, तो आपका मूड खराब हो गई। तो chiang kai shek को बहुत गुस्सा आया, भले ही ताइवान चले गए। वन चाइना पॉलिसी इधर chiang kai shek बोल, बोलते हैं, बोल, बोलते रहे वो लगातार कि ये पूरा चाइना हमारा है, है ना, ये पूरा चाइना। फर्क है यहां पे जो कम्युनिस्ट पार्टी है, जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना है, ठीक है, जो बड़ा चाइना भी आप देख रहे हैं ना, जो मैंने आपको दिखाया, जो अभी प्रेजेंट चाइना है, वो बोलता है ताइवान हमारा हिस्सा है, आज नहीं तो कल हम ले ही लेंगे उसको। लेकिन अभी तक उसने हमला नहीं किया है। लेकिन ताइवान क्या बोलता है, मतलब जो रिपब्लिक ऑफ चाइना वो क्या बोलता है, वो ये बोल रहा है पूरा चाइना ही हमारा है, हम कुछ नहीं जानते। और दोनों इस बात को एग्री करते हैं, हाँ ये सही है, चाइना मतलब ये पूरा, ये ताइवान और ये सब हम लोग एक साथ हैं। लेकिन वही चीज है ना कि कोई एक दूसरे को मानता नहीं है। तो अब हम देख रहे हैं कि chiang kai shek फिर इधर ताइवान से उन्होंने अपनी सरकार चलाई।
और बाकायदा यहां पे नेशनल असेंबली को स्टैब्लिश किया। लगातार राष्ट्रपति चियांग काई शेक चुन के आते रहे 1954, 1960, 66, 72, लगातार ये राष्ट्रपति चुन के आते रहे। तो अब ये तो डेमोक्रेसी नहीं हुई, है ना। चियांग काई शेक का कैसा एडमिनिस्ट्रेशन 1950 के बाद जो ताइवान उसमें कैसा एडमिनिस्ट्रेशन था, वन पार्टी स्टेट बना दिया यहां पे चियांग काई शेक ने कि कोमिंटांग ही पार्टी रूल करेगी। और हां, जब ये ताइवान में थे तब भी इनका गोल ये था कि चाइना को, हम पूरे चाइना को अपने कब्जे में ले लेंगे, इतनी जल्दी कैसे छोड़ दें। चियांग काई शेक के गले में ये बात उतरेगी क्या? नहीं उतरेगी। तो वो तो पूरे चाइना को अपने कब्जे में लेना, और बहुत कोशिश की चियांग काई शेक ने, बाकायदा आर्मी को रिऑर्गेनाइज किया, वहां पे कई बार रिवोल्ट करने की कोशिश करवाई चाइना में, ठीक है, अमेरिका की मदद ली, लेकिन हो नहीं पाया, ठीक है, क्योंकि चाइना फिर कम्युनिज्म दोस्तों, चाइना इतना बड़ा, फिर कम्युनिस्ट माओ जेडोंग वहां पे आ गए थे, उन्होंने पूरी आर्मी को बहुत तगड़े से बना लिया, हो ही नहीं पाया, ठीक है। यहां पे जहां पे चियांग काई शेक थे ताइवान में, इन्होंने जो कल्चरल एक्सप्रेशन है उसको सप्रेस कर दिए, ठीक है, जो लिबर्टी है, प्रेस फ्रीडम है, वो नहीं दी, बहुत ही लिमिटेड लिबर्टी थी ताइवान में जब ये रूल कर रहे थे, ठीक है, तो बहुत ही जो प्रेस फ्रीडम और लिबर्टी बहुत ही लिमिटेड थी, ज्यादा लोगों को यहां पे इन्होंने राइट्स दिए ही नहीं ताकि इनकी सत्ता ना गिर जाए। इनफैक्ट जब चियांग काई शेक का देहांत हुआ तो इनके बेटे बने प्रेसिडेंट, तो ये वन पार्टी रूल था। तो हम फिर ये कैसे कह दें कि चियांग काई शेक बिल्कुल सही थे, वो डेमोक्रेसी लाना चाहते थे, जब उन्होंने भी वही किया जो माओ जेडोंग ने किया, ठीक है। तो ये चीज है। उसके बाद रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है उसने आ, मतलब चाइना को रिप्रेजेंट किया, और अभी भी ताइवान को रिकॉग्नाइज किया जाता है। देश जो है, बहुत सारे देश चाइना को ताइवान को रिकॉग्नाइज करते हैं। 1975 में हम देखते हैं कि, कि चियांग काई शेक का देहांत हुआ, सत्तासी साल के थे ये, ठीक है। तो ये चीज है, हार्ट अटैक हुआ और उसके बाद फिर आप देख ही रहे हैं 1975 में वैसे माओ जेडोंग का भी देहांत हो गया था, ये कमाल की बात है, है ना। फिर डेंग शियाओपिंग आए थे। तो ये कहानी थी दोस्तों चियांग काई शेक, और मैंने आपको चाइना के बारे में भी बताया है। आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.